Hi everyone, good morning to all of you. तो session के टाइटल में आपने देखा होगा कि आज की हमारी ये क्लास Computer awareness के थ्योरेटिकल पार्ट पर बेस्ड होगी। लगभग 14-15 चैप्टर्स आपके Computer awareness से बनते हैं, तो इस Computer awareness के पूरे सेक्शन का कंप्लीट थ्योरी सेक्शन मैं आपको कराने वाला हूँ आपके इसी यूट्यूब चैनल के ऊपर। session आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। The reason being is कि आपको पता है कि आपके SSC, अगर मैं सीजीएल एग्जामिनेशन की बात करता हूं तो उसके मेंस के अंदर आपका क्वालिफाइंग नेचर का Computer awareness का सेक्शन आने वाला है। Same goes with the SSC CHSL का मेंस, तो वहां पर भी ये चीज़ें आपको देखने के लिए मिलेंगी। और ऐसा ही नहीं है कि SSC सीजीएल और सीएचएसएल के मेंस में ही ये चीज़ें आती हैं। जो हमारे प्रीलिम्स एग्जाम होते हैं उसमें जनरल अवेयरनेस के सेक्शन के अंदर भी हमसे आपका Computer awareness का बहुत बेसिक पार्ट पूछा जाता है। इस Computer awareness को लेकर आपको किसी भी चीज़ को लेकर घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपके आज के इस session में मैं आपसे बात करूंगा इस Computer awareness की बनने वाली कंप्लीट थ्योरी का। Unacademy की SSC कैटेगरी में आप मेरा नाम सर्च करके मुझे फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पर मेरे हिस्ट्री हो, पॉलिटी हो, ज्योग्राफी हो, इकोनॉमी हो, फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी के साथ साथ करंट अफेयर और Computer awareness के बहुत सारे आपको थ्योरेटिकल कोर्सेज भी मिलेंगे। तो चलिए अपने session को आगे बढ़ाते हैं। आगे बढ़ाने से पहले अगर कोई Unacademy का Subscription SSC कैटेगरी में लेना चाहता है तो आपके लिए ये 20% डिस्काउंट का जो ऑफर है वो आपका दोबारा से आया है। 17 से 23 दिसंबर तक आप अपने इस ऑफर को अवेल कर सकते हैं। डिस्काउंट को अवेल करने के लिए आप जो कोड यूज़ कर सकते हैं वो कर सकते हैं ROB10। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आपको बैचेस मिलते हैं प्लेटफॉर्म पर, चाहे कोई भी एग्जाम हो, CGL, CHSL, MTS, test series पूरा का पूरा मिलता है। उसी Subscription के अंदर आपके नोट्स भी आपको प्रोवाइड कराए जाते हैं। डाउट फीचर आपका यहाँ पर अवेलेबल है। तो आपको अगर Unacademy का Subscription लेना हो तो आप ये कोड याद रखिएगा ROB10। तो एक बार मैं आप लोगों के कमेंट देख लेता हूँ, फिर उसके बाद अपने session को हम आगे बढ़ाएंगे। कोई भी अगर कोई भी किसी को कोई क्वेरी आती है तो आप अपने डाउट्स को डाउट सेक्शन के अंदर और आपके कमेंट सेक्शन के अंदर डाल दीजिएगा। चलिए ठीक है, एक बार मुझे कंफर्म कर दीजिएगा। जयदेव और वंश ने यहाँ पर हाय बोला है, hi to all of you. तो सबसे पहली चीज़, कंप्यूटर का ये जो पहला चैप्टर हमारे सामने आज आने वाला है, इसका नाम क्या है आपका? Introduction, introduction To Computer. तो यहाँ से सबसे बेसिक यानी कि जो कंप्यूटर से संबंधित आपकी एक हिस्ट्री रहती है, तो उससे संबंधित हम यहाँ पर चीज़ें देखने वाले हैं। ठीक है, तो चलिए बढ़ते हैं आगे और पहला चैप्टर हमारा आज स्टार्ट होगा। नाम इसका आपको याद रखना है Introduction To Computer. देखो, मार्केट में आप कहीं पर भी जाओगे, आप बहुत सारी बुक्स मार्केट में देखोगे जो कि आपसे बातें करेंगी कि आप हमारी ये वाली बुक ले लीजिए, आप ये वाली बुक ले लीजिए। आपको कोई बुक लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये जो आपका session मैं आपको प्रोवाइड कराऊंगा, यहाँ पर कंटेंट आपको बायलिंगुअली मैं आपको बताऊंगा और चीज़ें कैसे कैसे करके अपने एक बेसिक स्ट्रक्चर को तैयार करती हैं उसके बारे में बताऊंगा। गुड मॉर्निंग यार।
ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करेंगे। देखो, सबसे पहला सवाल जो आपके पेपर के अंदर बनता है वो यही बनता है कि आप हमें ये बताइएगा कि जो ये कंप्यूटर नामक शब्द है ये डिराइव करा गया है कौन सी लैंग्वेज से, तो यहाँ पर आपका आंसर बनता है लैटिन। ये पेपरों में पता नहीं इतनी बार पूछा जा चुका, रिपीटेटिवली आपका सवाल है, तो लैटिन लैंग्वेज से आपके कंप्यूटर नामक इस शब्द को लिया जाता है, द फर्स्ट थिंग। उसके बाद आपसे पूछा जाता है कि ये जो उपकरण यानी कि कंप्यूटर की जब हम बातें करते हैं तो इसका एक्चुअली में काम क्या होता है। तो देखो, अपने आप में एक ही आपकी इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस होती है जो कि जो भी यूजर अपनी इंफॉर्मेशन यहाँ पर प्रोवाइड करता है उस डेटा के अकॉर्डिंग, उस सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस के अकॉर्डिंग उस पूरी की पूरी इंफॉर्मेशन को मैनिपुलेट करने का काम आपको यहाँ पर कंप्यूटर के द्वारा नजर आता है। इसके अलावा देखो, हमें सारे ऑब्जेक्टिव्स जानने होंगे कि अगर आपसे पूछा जाएगा कि व्हाट आर द एबिलिटीज, यानी कि कंप्यूटर को काम करने की कौन-कौन सी क्षमताएं नजर आती हैं, तो वहां पर आपको हो सकता है ना पता हो, लेकिन अब से आपको पता रहेगा कि कंप्यूटर का उपयोग आप किसी भी डेटा को स्टोर करने के लिए, उसको पुनर्प्राप्त यानी कि रिट्रीव करने के लिए, या फिर अपने डेटा को प्रोसेस करने के लिए यूज करते हैं। और किस चीज़ में आप इसका इस्तेमाल यानी कि यूज़ करते हैं, आपको अगर डॉक्यूमेंट्स टाइप करने होते हैं तब आप अपने कंप्यूटर का इस्तेमाल करते हैं। अगर आपको ईमेल भेजना है किसी को, यानी कि आपका अपना ईमेल अगर किसी भी दूसरे यूज़र के पास आपको पहुंचाना है तो आप अपने कंप्यूटर के ज़रिए ये चीज़ें कर पाते हैं। इसके अलावा इंटरनेट को एक्सेस करना हो, इंटरनेट पर किसी भी जानकारी को ब्राउज करना हो, ये सारे के सारे कुछ ऐसे यूजेज होते हैं जो कि बेसिक पार्ट में आपको कंप्यूटर के इस्तेमाल के रूप में नजर आते हैं। इसके अलावा अगर हम और भी चीज़ आपसे पूछें कि यार और क्या ऑब्जेक्टिव्स हैं और क्या हम इसके उपयोग यानी कि कंप्यूटर के उपयोग देखते हैं, तो देखो, अगर मुझे कोई भी अकाउंटिंग करनी हो, अकाउंटिंग का मतलब मान लीजिए कि मेरे पास बहुत सारा डेटा है, उस डेटा को मेरे को प्रॉपर सीक्वेंसिंग में और प्रॉपर एडजेसेंट एरियाज में रखना हो ताकि मैं उससे एक अपनी डिजायर्ड रिजल्ट को निकाल पाऊं, तो उस क्षेत्र में भी आप इसका इस्तेमाल करते हैं। अगर आपके पास एक बहुत बड़ा डेटा है, यानी कि आप किसी कंपनी को मैनेज करते हैं, बहुत सारे एम्प्लॉयज आपकी कंपनी के पेरोल पर हैं, तो उस पूरे के पूरे डेटाबेस को भी आप इन कंप्यूटर्स के जरिए मैनेज कर पाते हैं। आप अगर अपनी किस बात को प्रेजेंट करना चाहते हैं तो for the purpose of presentations, या फिर आप में से अगर किसी को कोई वीडियो गेम खेलने का शौक है, तो इन सारी की सारी एक्टिविटीज़ को लेकर आपके सामने जो इलेक्ट्रॉनिक उपकरण का इस्तेमाल नजर आता है वही आपका क्या होता है, कंप्यूटर होता है। उसके बाद हमारे सामने कुछ ऐसी चीज़ें होंगी, कंप्यूटर के ऐसे कुछ बुनियादी काम होंगे, बेसिक फंक्शंस होंगे जो कि कंप्यूटर के द्वारा आपको परफॉर्म करते हुए नजर आएंगे। तो हम यहाँ पर जानेंगे फंक्शनिंग ऑफ कंप्यूटर, जो बेसिक फंक्शंस आपको यहाँ पर करते हुए नजर आएगा। सबसे पहली चीज़ जो इसके अंदर आती है वो इनपुट आती है। Unacademy की प्लस क्लासेस में मैंने जब आपको पीवाईक्यूज कराए थे तो मैंने पता नहीं कितने सारे सवाल सिर्फ आपसे इस छोटी सी यूनिट के ऊपर पूछ लिए थे, जो कि एक बेसिक फंक्शन के अंदर आपको नजर आता है। ठीक है, अब इसमें जो सबसे बेसिक चीज होती है वो होती है आपकी इनपुट।
अब आपसे पूछा जाएगा आपके पेपर के अंदर कि बताइए कि व्हाट इज दिस इनपुट, ठीक है, इस इनपुट का एक्चुअली में मतलब क्या होता है, इस इनपुट को आप इस्तेमाल किस फॉर्म में करते हैं। तो देखो, जब हम किसी भी यूजर को किसी इंटरफेस पर यानी कि कंप्यूटर के इंटरफेस पर बिठाते हैं तो इस सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस को अगर वो यूजर अपने कंप्यूटर को देना चाहता है तो वो यूज करता है इसी यूनिट यानी कि इनपुट को। तो अगर इनपुट के बारे में मैं बोलूं आपसे कि अगर आपको कोई भी यहाँ पर सूचना या फिर ऐसा डेटा जो कि कंप्यूटर में कोई यूजर आपका एंटर करेगा, इसी को आप नाम देते हैं किसका, इनपुट का। यानी कि इस इनपुट ऑपरेशन के जरिए जो भी कोई डेटा या फिर इंस्ट्रक्शन यहाँ पर यूजर के पास होती हैं उसे भेजा जाता है आपकी प्रोसेसिंग यूनिट, जिसको बोलते हैं हम सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट यानी कि सीपीयू। अब ये देखो, आपने देखा होगा, आपको अगर अपने रूम की लाइट जलानी है तो ऑब्वियसली आपको इनपुट देना होगा और वो इनपुट आपका वहां पर अंदर प्रोसेस करके आपके रूम के उस बल्ब को जलाने का काम करता है। तो this is kind of that. कोई भी इंफॉर्मेशन उस यूजर के अगर पास है, कोई भी डेटा अगर उस यूजर के पास है, तो वो अगर कंप्यूटर में उसको एंटर करके उसका एक डिजायर रिजल्ट चाहता है उसको प्रोसेस कराने के बाद, तो यही सेट ऑफ डेटा या फिर यही सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन आपकी कहलाती है इनपुट। इनपुट हमने कर दी है चीजें। Now second part, second function जो आपको कंप्यूटर करता हुआ नजर आएगा वो होगा आपका प्रोसेसिंग। अब आखिरकार ये प्रोसेसिंग क्या होता है? तो जो डेटा अभी हमने इनपुट के जरिए आपके इस कंप्यूटर में प्रोसेस कराने के लिए भेजा था, उस प्रोसेसिंग में एक आपको सीक्वेंस नजर आएगा जो कि आपके एक्शंस के रूप में उस डेटा को कन्वर्ट करने का काम करेगा आपकी उस डिजायर्ड इंफॉर्मेशन में, जो कि उस यूजर के लिए एक मीनिंगफुल मतलब रखती है। तो ये जो सेकंड पार्ट यानी कि बेसिक फंक्शन में हमने सेकंड पार्ट देखा जिसको हमने प्रोसेस का नाम दिया, ये आपका एक क्रियाओं का क्रम होगा जो कि आपका यूजर को उसके डिजायर रिजल्ट यानी कि उसकी डिजायर इंफॉर्मेशन को प्रोवाइड करने के लिए यूजफुल रहेगा। तो दिस इज द प्रोसेसिंग जो कि आपका काम करने के लिए आपकी सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट यानी कि सीपीयू यूज करती है। अगली चीज जो हमारे सामने आती है वो आती है आउटपुट। यूजर आपका बैठा हुआ था इंटरफेस पे, उसने कोई डेटा को आपका एंटर किया, उस डेटा को प्रोसेस कराया गया, एंड देन नेक्स्ट चीज जो आपके सामने आती है, जो डिजायर रिजल्ट वो यूजर आपका वहां पर एक्सपेक्ट कर रहा था वो उसको डिस्प्ले होगा किसी भी सेट ऑफ इनपुट इंस्ट्रक्शन जो कि उस यूजर के द्वारा दी गई थी। तो यहाँ पर हमने अभी तक दो चीजें जानी है। मैंने इनपुट की बात करी, इनपुट के बाद आपका सेट ऑफ डेटा यानी कि इंस्ट्रक्शंस आपकी उस प्रोसेसिंग यूनिट के अंदर जाती हैं। प्रोसेसिंग यूनिट के बाद आपके वो प्रोसेसिंग के जरिए जो आपका इनपुट डेटा था उसके हिसाब से जो भी आपका डिजायरेबल रिजल्ट होगा, जो भी आपका डिजायरेबल आउटकम होगा, उसको देने का काम करेगा आपका आउटपुट। तो ये आपका बनता है फोर्थ बेसिक फंक्शन अगर हम किसी भी कंप्यूटर की बात करते हैं।
नेक्स्ट चीज हमारे सामने आती है स्टोरेज। अब क्या होगा भाई, हमने सारी की सारी चीजें कर दी, मैंने सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस इनपुट के जरिए आपकी प्रोसेसिंग यूनिट को प्रोवाइड कर दी। उन सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस के ऊपर आपके अलग-अलग क्रम के अनुसार, एक सेट ऑफ सीक्वेंसिंग के अनुसार काम करा गया एंड then आपको एक डिजायरेबल रिजल्ट मिला with the help of the output. Now जो फोर्थ फंक्शन होता है आपके कंप्यूटर का वो होता है स्टोरेज। अब यहाँ पर क्या होता है जी, तो जो भी डेटा आपने इस पूरे के पूरे प्रोसेस के अंदर इनपुट, प्रोसेसिंग एंड आउटपुट के अंदर यूज किया, उस डेटा को परमानेंटली यानी कि स्थायी रूप से स्टोर करने का काम इस स्टोरेज बेसिक फंक्शन के द्वारा कंप्यूटर के अंदर आपको नजर आएगा। सो that के during the time of the execution जो भी आपके पॉसिबल टाइप ऑफ इंफॉर्मेशन है वो आपको डिजायर फॉर्म के रूप में नेक्स्ट टाइम आउटपुट के रिजल्ट में मिलने लग जाए। यानी कि अगर मैंने आपसे बात कही इनपुट की, मैंने बात कही आपसे उस प्रोसेसिंग पार्ट की, मैंने बात कही आपसे आउटपुट की, तो ये जो सेट ऑफ आपका एक सीक्वेंसिंग यूज किया इसको परमानेंटली स्टोर करने का काम करेगा आपका स्टोरेज। आपने सुना होगा मोबाइल का स्टोरेज कितना है, तो मोबाइल के स्टोरेज के अंदर आपकी कुछ होती हैं ऐसी चीजें जो कि आप एक्सटर्नली सेव कराने का काम करते हो, और कुछ स्टोरेज आपका ऐसा होता है जो कि एक सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस के सीक्वेंसिंग फॉलो अप में उस कंप्यूटर के अंदर आपकी रखी जाती हैं। तो अगर मैं आपसे एक बेसिक चार्ट अभी तक हमारे डिस्कशन का बताने की कोशिश करूं तो आपको ये एक बेसिक चार्ट यहाँ पर नजर आता है। मैंने आपसे फर्स्ट रिजल्ट के बारे में बात करी जहां पर मैंने नाम लिया इनपुट का। मैंने एक सेट ऑफ डेटा और इंस्ट्रक्शंस आपके उस कंप्यूटर को प्रोसेस कराने के लिए भेजा। पहला काम होगा ये इस जो स्टोरेज यूनिट है ये उस पूरी की पूरी चीज को परमानेंट फॉर्म में अपने पास स्टोर करके आपकी प्रोसेसिंग यूनिट के पास भेजती है, जिसको हम नाम देते हैं आपका सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। ये प्रोसेसिंग करती है आपके डिजायर रिजल्ट को, यानी कि आपके डिजायर इनपुट्स को आपके उस डिजायर रिजल्ट में परिवर्तित करके उसी स्टोरेज में परमानेंटली स्टोर करके आपके आगे इंफॉर्मेशन के फॉर्म में आउटपुट के जरिए आपको डिस्प्ले कराती है, यानी कि आपको आपका वो रिजल्ट शो कराती है। तो अभी तक जो हमने चीजें देखी हैं, ये सारी की सारी जो चीजें हैं वो एक बेसिक फंक्शंस यहाँ पर तैयार करती हैं, वो बेसिक तरीका आपका यहाँ पर तैयार करती हैं जो कि आपके इस पूरे के पूरे सिस्टम यानी कि कंप्यूटर सिस्टम के अंदर आपको नजर आता है। अब मैं थोड़े से डाउट देख लेता हूँ। शिवानी बोल रहे हैं sir what is the difference between the data and the information. देखो कोई भी चीज, चाहे मैं उसको सेट ऑफ इंफॉर्मेशन बोल दूं, चाहे मुझे सेट ऑफ डेटा बोल दूं, anything which has been put inside the input data जो कि आपका प्रोसेस होने के लिए आपके द्वारा भेजा गया है, वो चीज आपकी डेटा हो या फिर इंफॉर्मेशन हो, दोनों के बीच में एज सच कोई देखो डिफरेंस नहीं है। बट हाँ, द सेट ऑफ इनपुट्स जो कि आपके यूजर के द्वारा दिए जाते हैं, आप उनको सेट ऑफ डेटा बोल दीजिए, सेट ऑफ इंफॉर्मेशन बोल दीजिए, चीजें आपकी सेम ही हैं। तो एक बेसिक पार्ट हमने यहाँ पर देखा जहां पर हमने इनपुट, प्रोसेसिंग, आउटपुट और स्टोरेज के बारे में जाना।
अब अगली चीज़ हमारे सामने आती है कि सर आप एक काम कीजिए, अगर आप हमें इंफॉर्मेशन यानी कि इंट्रोडक्शन कंप्यूटर का दे रहे हैं तो आप हमें ये भी बता दीजिए कि कंप्यूटर के कुछ की फीचर्स यानी कि प्रमुख विशेषताएं कौन-कौन सी हैं, वो कौन-कौन से प्रकार हैं जो कि कंप्यूटर के अंदर हम देखते हैं, ताकि हम कंप्यूटर को यूज़ करने के लिए ये मान सकें कि यार जो चीज़ हम इस्तेमाल कर रहे हैं उसका कुछ फ़ायदा है या नहीं है। तो पहली चीज़ आपके सामने आती है उस यूनिट की स्पीड। देखिए कंप्यूटर के बारे में ऐसा कुछ नहीं है कि आप में से किसी ने कभी कंप्यूटर के बारे में सुना ही नहीं हुआ हो। ऑब्वियसली हम थ्योरी पार्ट कवर कर रहे हैं तो मैं ये मान के चलता हूँ कि एकदम बेसिक तरीके से आपको चीज़ों को आपके सामने रखने की कोशिश करूँ, ठीक है। अब देखो, जब मैं बात करता हूँ कंप्यूटर के एक इंपॉर्टेंट फीचर यानी कि उसकी एक प्रमुख विशेषता में, तो सबसे पहली चीज़ आती है कि जो आपका इंस्ट्रक्शंस यानी कि जो कोई भी यूज़र इंस्ट्रक्शंस कंप्यूटर को देता है तो उनको प्रोसेस करने के लिए आपके कंप्यूटर का जो रेट होता है उन सारी की सारी चीज़ों को प्रोसेस करने का, वो आपका मिलियंस ऑफ इंस्ट्रक्शंस को पर सेकंड में करने का अपने पास दमखम रखता है। तो सबसे पहली चीज़, अगर आपसे कभी पूछा जाएगा कि बताइए कि दिए गए विकल्प में से वो कौन सी चीज़ें हैं जो कि कंप्यूटर के की फीचर्स के रूप में जानी जाती हैं, तो सबको पता है कि स्पीड को लेकर कंप्यूटर का जनरली इस्तेमाल करा जाता है, जो कि प्रति सेकंड्स मिलियंस ऑफ मिलियंस आपके डेटा को प्रोसेस करने का काम करता है। अगली चीज़ होती है आपका एक्यूरेसी। इसको लेकर भी अगर आपको मैं बताऊं तो इसमें भी आपको कोई ऐसी इशू नहीं आएगा कि सर क्या ये इंपॉर्टेंट विशेषता के रूप में जाना जाता है। सिंपल है, अगर मैं बात करूं कि कंप्यूटर के अंदर आपके द्वारा जो भी डेटा इंस्ट्रक्शंस करी गई हैं, जो भी आपके द्वारा इंस्ट्रक्शंस प्रोवाइड करी गई हैं, उन सारी की सारी चीज़ों को हाई एक्यूरेसी यानी कि हाई सटीकता के साथ आपको आपका कंप्यूटर प्रदान करता है, आपको आपका कंप्यूटर प्रोवाइड करता है। जैसे जैसे आपका यूजर इंस्ट्रक्शन देगा आपके कंप्यूटर को, एज पर वो आपको उसके लिए रिस्पॉन्ड करेगा। अब ये नहीं है कि आपने किया है वन प्लस टू और आप सोच रहे हो कि कंप्यूटर को करना चाहिए चार, लेकिन कंप्यूटर दे रहा है तीन। तो देखो कंप्यूटर अपने हिसाब से सही काम कर रहा है। अब ये नहीं है कि वो आपके डिजायर रिजल्ट जो कि आपके दिमाग में चल रहा हो यार कि मैंने तो एक और दो को ऐड किया था और वो यहाँ पर मुझे चार दिखाना चाहिए था, वो तीन क्यों दिखा रहा है। बट बात ये होती है कि जब आपके इंस्ट्रक्शंस यानी कि कोई भी यूज़र अपने कुछ इनपुट इंस्ट्रक्शंस देता है तो वो कंप्यूटर के अंदर आपको हाई एक्यूरेसी का एक ये इंपॉर्टेंट फीचर नजर आता है। उसके बाद storage capacity, huge amount of data computer अपनी हार्ड डिस्क या फिर बाकी की ऐसे डिस्क के अंदर जो कि स्टोरेज कैपेसिटी के लिए इस्तेमाल होती हैं वो कर पाता है। तो एक आपको इंपॉर्टेंट फीचर के रूप में यहाँ पर स्टोरेज कैपेसिटी नजर आएगी। और फिर आएगी उसकी बहिर्मुखता यानी कि उसकी वर्सैटिलिटी। वर्सैलिटी। तो अगर कोई वर्सेटाइल है तो आपने गाना तो सुना ही होगा ना, मैं नहीं तो कौन पे, माना कि मेरी रैपर वाली वाइब नहीं है, हाँ, तो वहां पर आपने टर्म सुना होगा वर्सेटिलिटी। देखो ये चीज़ होती है जब आप एक की फंक्शन के द्वारा कई सारे टास्कों को कर पाते हैं। मान लीजिए कि आप गाने सुन रहे हैं, आपको म्यूजिक सुनने का शौक है और साथ में आप क्या कर रहे हैं, आप अपना ईमेल भी टाइप कर रहे हैं, फॉर एग्जांपल मैं आपसे कहूँ तो there are multiple task that can be performed by using the computers. तो ये एक और आपको इंपॉर्टेंट यहाँ पर विशेषताओं के रूप में नजर आता है। उसके बाद पांचवी चीज है आपके सामने ऑटोमेशन। देखो, एक बार अगर किसी भी यूजर के द्वारा कंप्यूटर को कोई भी निर्देश यानी कि इंस्ट्रक्शंस अगर दे दी जाती हैं तो कंप्यूटर अपने आगे का काम उसके अंदर फीडेड उसके अंदर फीडेड सॉफ्टवेयर एप्लीकेशंस और रिजल्टेंट्स के जरिए सामने रखने लगता है। उसके बाद है उसकी डेलिजेंस यानी कि उसका परिक्रम यानी कि उसका परिश्रम। अगर मैं ह्यूमन एफर्ट्स की बात करूं तो आप सभी को पता है भाई, ह्यूमन से अगर एक काम कहें कि भाई मेरे लिए यहाँ से जा और वहां से लेकर ये वाला काम करके आ, या फिर ये मैंने तुझे दो रजिस्टर्स दे रखे हैं, इस सारा का सारा डेटा इसके अंदर रखने के काम कर, तो आपको पता है यार क्या कंप्यूटर कभी थकता है क्या? तो ऐसा नहीं है। जैसे कि अगर मैं मनुष्यों के विपरीत यानी कि अनलाइक ह्यूमन बींग्स की बात करता हूँ तो वहां पर आपको वो वाली फीलिंग नहीं आएगी, कंसंट्रेशन में कमी नहीं आएगी, आप टायर्ड फील नहीं करेंगे। तो ये एक इंपॉर्टेंट विशेषता के रूप में हम कंप्यूटर को इस्तेमाल करते हुए देखते हैं, ठीक है। और विदाउट क्रिएटिंग एनी एरर आपका जो कंप्यूटर है वो अपने सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस को सामने प्रदर्शित करता रहता है। उसके बाद सेवेंथ इंपॉर्टेंट फीचर्स के रूप में आपको नजर आता है सीक्रेसी यानी कि आपकी गोपनीयता। देखो, सभी को पता है अगर कभी भी किसी हम फिजिकल वर्ल्ड में दिखने वाले ह्यूमन की बात करते हैं तो आप एक से कह दीजिए दूसरे के पास वो बातें पहुंचेंगी या नहीं पहुंचेंगी, there is no specific you know कि ऐसा होगा ही होगा। बट अगर हम कंप्यूटर की बात करते हैं तो वहाँ पर आपको नजर आता है पासवर्ड प्रोटेक्शन, कि वहाँ पर आप अपना एक लॉगिन सिस्टम यूज कर लें सो that कि आपकी जो फॉर्मेशन है, आपकी जो गोपनीयता है, सूचनाओं की गोपनीयता है, वो आपकी बनी रहे। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं। इसके अलावा रिलायबिलिटी यानी कि हम विश्वसनीयता की बात करते हैं तो कंप्यूटर आपको जनरली कभी भी मिस्टेक करते हुए नहीं नजर आते हैं। आप जैसा उसके अंदर इनपुट डालेंगे वैसा ही वो आपको आउटपुट देने का काम करेंगे। उसके बाद है आपका प्लग एंड प्ले। देखो, हम जब बात करते हैं ना प्लग एंड प्ले की, तो वहां पर हमें बात नजर आती है ऑटोमेटिकली चीज़ों को कॉन्फ़िगर करने की। अगर कोई हार्डवेयर हो, आपको कोई सॉफ्टवेयर हो, तो ऑटोमेटिकली अगर उन चीज़ों को कॉन्फ़िगरेशन के लिए हम कहें, हम चाहते हैं कि भाई मेरे कंप्यूटर के अंदर एक सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस का मुझे अपडेटेड वर्जन चाहिए, तो मैं वहां पर उन चीज़ों को इन्वॉल्व करा सकता हूं और इसी को मैं आपका प्लग एंड प्ले वाला रोल भी कहता हूं। तो इस सारे के सारे जो अभी तक मैंने आपसे मुख्य विशेषताओं का जिक्र किया, जिसमें कि आपकी सबसे पहले स्पीड, दूसरी सीक्रेसी, स्टोरेज कैपेसिटी, उसकी वर्सेटिलिटी, उसका प्लग एंड प्ले, उसकी डेलिजेंसी, उसकी एक्यूरेसी और उसका ऑटोमेशन होना, ये आपको कंप्यूटर सिस्टम के अंदर इसके मुख्य विशेषता के रूप में नजर आता है।
तो ये एक बेसिक सी चीज़ थी जो कि हमने अभी तक आपके साथ डिस्कस करी है। इसमें कोई बहुत ज़्यादा ज्ञान लेने की ज़रूरत नहीं होती है कि आप बहुत डीप जाएं कि सर ऐसे कैसे हो जाएगा, सर वैसे कैसे हो जाएगा। बट थिंग इज़ कि अगर हमारा पेपर हम लिखने वाले हैं तो हमें वहाँ पर यार ऐसा फील ना हो कि हमें चीज़ों का पता ही नहीं है, हमें ऐसा ना फील हो कि यार अगर कल को हमारे सामने ऐसे पेपर में कुछ सवाल बन जाए तो हमें कोई प्रॉब्लम क्रिएट हो जाए, ठीक है। तो यहाँ पर शिवानी आंसर सवाल पूछ रहे हैं कि what is the full form of computer. देखो कंप्यूटर का full form I think common operating machine something कुछ कुछ करके होता है, ठीक है। तो बाकी आप देख लीजिएगा, कंप्यूटर ऑपरेटिंग मशीन करके इसका एक छोटा सा टर्म मेरे को आइडिया है, बाकी आप भी देख लीजिएगा। <coughs> इसके बाद में हमारा जो नेक्स्ट डिस्कशन होगा वो होगा कि कंप्यूटर से बनने वाले आपके कौन-कौन से शब्द होते हैं, कौन-कौन सी वो टर्म्स होती हैं जिनको आप कंप्यूटर के अंदर यूज़ करते हैं, ठीक है। तो सबसे पहला टर्म आपने सुना होगा हार्डवेयर। आपने देखा होगा लोगों को कहते हुए कि यार मेरा हार्डवेयर ख़राब हो गया है, मेरे कंप्यूटर का हार्डवेयर ये, इसका हार्डवेयर सही से नहीं चल रहा है, उसका हार्डवेयर सही से नहीं चल रहा है। तो अगर मैं आपसे बात कहूँ कि व्हाट इज़ हार्डवेयर, तो आपके कंप्यूटर के अंदर जितने भी आपके फिजिकल एलिमेंट्स नज़र आते हैं उनके कलेक्शन को आप रूप देते हैं कंप्यूटर सिस्टम का। और अगर मैं आपसे कॉम्प्रिहेंसिवली इन फिजिकल पार्ट्स की बात करूं, जैसे कि आपके डिस्प्ले स्क्रीन, आपके डिस्क, आपके कीबोर्ड्स, और यही सारे के सारे इंडिविजुअल फॉर्म में आपके कहलाते हैं उस कंप्यूटर के हार्डवेयर्स। तो इसको लेकर किसी को प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। अगर मैं कंप्यूटर सिस्टम की बात कर रहा हूँ तो कई सारे फिजिकल एलिमेंट्स का क्या होता है, वो कलेक्शन होता है। और इंडिविजुअल अगर मैं किसी भी आपके फिजिकल पार्ट को कंप्यूटर से अलग करके पूछूं, जैसे कि आपका डिस्प्ले स्क्रीन हो, आपके डिस्क हो, आपके कीबोर्ड्स हो, ये सब चीज़ें आपकी क्या कहलाती हैं, हार्डवेयर कहलाती हैं। अगली चीज़ अगर मैं आपको बताऊं, जैसे कि आपके प्रिंटर हो, आपके एस एम पी एस हो, आपकी रैम ड्राइव्स हो, आपके प्रोसेसर्स हो, यानी कि इस पूरे के पूरे कंप्यूटर सिस्टम के अंदर नज़र आने वाले आपके फिजिकल कंपोनेंट को अगर इंडिविजुअली फॉर्म में मैं आपको दिखाने की कोशिश करूं तो that will be known as the computer hardwares. ठीक है भाई, याद रखिएगा ये सारी की सारी चीज़ें आपकी बन जाती हैं। दूसरी चीज़ जो हमारे सामने आती है वो आती है सॉफ्टवेयर, कि भाई ये क्या चीज़ है। देखो हर कंप्यूटर के अंदर किसी भी ऑपरेशन को चलाने के लिए आपके पास एक सेट ऑफ प्रोग्राम्स होते हैं, उन सेट ऑफ प्रोग्राम्स के सेट ऑफ प्रोसीजर्स होते हैं जिनके जरिए आपका जो कंप्यूटर है वो अपने टास्क को अकम्प्लिश यानी कि उसको पूरा करने का काम करता है। और इन्हीं सारी की सारी चीज़ों को जो कि आपके कंप्यूटर के अंदर, आपके इस डिवाइस के अंदर इन सारे के सारे कामों को यानी कि सारे के सारे आपके टास्कों को एक प्रॉपर सीक्वेंसिंग से, प्रोसीजर्स के ज़रिए आपको एक डिज़ायर रिजल्ट्स देने का काम करते हैं। इन्हीं को हम नाम देते हैं आपका सॉफ्टवेयर। जैसे कि मैं वर्ड प्रोसेसर्स की बात करता हूं तो ये आपका एक सॉफ्टवेयर है जहां पर आपको आपके वर्ड डॉक्स अलग-अलग टेक्स्ट फॉर्म में अलग-अलग डिज़ायरेबल टेक्सचर्स के अंदर नजर आता है। इसी तरीके से वेब ब्राउजर्स की बात करूंगा तो वो भी एक तरीके का आपका सॉफ्टवेयर है जहां पर आप सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस प्रोग्राम्स के जरिए अपने डिजायर रिजल्ट्स को इन ब्राउजर्स से आउटपुट के फॉर्म में निकाल सकते हैं। तो ये सेकेंड टर्म थी जहां पर हमने डिस्कस किया कि what is a software inside a computer, यानी कि टर्म्स के बारे में। दूसरी चीज होती है डेटा। देखो ये डेटा होता है, अगर मैं आपसे कहूं कि कोई भी ऐसा फिगर, चाहे वो नंबर हो, चाहे वो टेक्स्ट हो, चाहे वो पीस ऑफ पेपर हो, जो कि अभी अनप्रोसेस्ड है, जिसको अभी मैंने इनपुट के जरिए आपके कंप्यूटर में प्रोसेस होने के लिए आगे भेजना है। तो when we are talking about the data, तो वो आपको नजर आएगा एक तरीके से रॉ फैक्ट या फिर फिगर्स के रूप में, जो कि अभी प्रोसेस नहीं किया गया है। तो ये एक चीज हमें यहाँ पर नजर आती है टर्म के फॉर्म में आपके कंप्यूटर के अंदर। दूसरी चीज होती है आपका इंफॉर्मेशन। जब हम किसी भी सेट ऑफ डेटा जो कि आपका एक अनप्रोसेस्ड रॉ फॉर्म में था, जब हम उसको प्रोसेस कराने की बात करते हैं, उसको एक ऑर्गेनाइज्ड फॉर्म में यूज करते हैं, तो that will be known as the information. Shivani ji ने पूछा था कि sir what is the difference between the data and the information. तब मैंने एक सेट ऑफ डेटा जो कि मैं इनपुट के फॉर्म में भेजने की बात कर रहा था, तो आपसे कहा था कि देखो ये चीज़ें सेम ही होती हैं, बट I think जब हम प्रोसेसिंग के जरिए जानना चाहते हैं कि जो सेट ऑफ डेटा मैंने प्रोवाइड किया है that is in the raw form, जो कि अभी प्रोसेस्ड नहीं है, लेकिन जब मैं यहाँ पर देखो इन्फॉर्मेशन की बात कर रहा हूँ तो this process data will be known as an information. ठीक है, इसके अलावा अगली चीज आती है हमारे सामने इंस्ट्रक्शंस, यानी कि आपके निर्देश। ये आपके उस यूजर की कमांड होती है जो कि वो कंप्यूटर को देता है और उस लैंग्वेज को आपका कंप्यूटर प्रोसेस करने के लिए आगे भेजता है। तो दिस इज द इंस्ट्रक्शन। अगली चीज होती है program. What is a program in the computer language? ये देखिए आपके कई सारे निर्देशों यानी कि आपके इंस्ट्रक्शंस का एक सेट होता है, यानी कि समूह होता है, जो कि एक ऑर्डर में आपके कंप्यूटर को आप टास्क परफॉर्म करते हुए नजर पाते हैं। These are some of the terms जो कि हमने अभी तक आपके कंप्यूटर से रिलेटेड जानी है। अब हम आएंगे आपके कंप्यूटर के इतिहास यानी कि हिस्टोरिकल पार्ट जो कंप्यूटर का रहता है वो किस प्रकार से रहता है। देखो ऐसा तो है नहीं कि कंप्यूटर एक दिन में किसी ने बटन दबा दिया या फिर कोई मिट्टी को खोद रहा था वहां पर उसको कंप्यूटर मिला हुआ दिख गया, ऐसा तो होता नहीं है। तो obviously there is a long period जहां पर आप अपने आज के टाइम पर दिखने वाले मॉडर्न कंप्यूटर की तरफ आते हैं। अगर हम इतिहास की बात करेंगे तो इसमें एक एक करके आप ध्यान से समझिएगा, इनके नाम को याद रखिएगा, इनके लक्षण यानी कि कैरेक्टरिस्टिक्स को समझने की कोशिश करिएगा और इनके एप्लीकेशंस यानी कि किन एरियाज के इनको अंदर उपयोग किया जाता था इनका इस्तेमाल भी समझिएगा। तो सबसे पहले जो आपके सामने आता है वो आता है अबेकस। इन्वेंटर चाइना के अंदर कुछ लोगों ने इसको ईजाद किया, नाम क्या है ये नहीं पता है, बट फिलहाल के लिए हमने इतना जान लिया कि abacus is the first thing जो कि कंप्यूटर टेक्नोलॉजी के अंदर अपना एक रूप दिखाता है।
क्या कह सकते हैं हम इसको? फर्स्ट मैकेनिकल कैलकुलेटिंग डिवाइस है। वंस और टेंस और हंड्रेड्स आप यहाँ पर एडिशन और सब्ट्रैक्शन के फॉर्म में यहाँ पर यूज कर सकते हैं। इसको लेकर एक सवाल पूछा जाता है कि सबसे पहला दिखने वाला अबेकस आपका यंत्र जो कि चाइना के अंदर पाया गया, इसका उपयोग कौन-कौन से ऑपरेशंस यानी कि कौन-कौन से उपयोगों में किया जाता है? तो देखो इसका उपयोग एडिशन और सब्ट्रैक्शन में किया जाता था, ठीक है। तो ये कुछ चीज़ थी। इसके अलावा अगर बात करें स्क्वायर रूट्स की, तो ये भी आपका with the help of the abacus इस्तेमाल करा जा सकता था, इसका यूज़ करा जा सकता था। कुछ इस प्रकार से आपका दिखता था, कैसे यूज़ हो जाता ये मुझे भी नहीं पता है। आपका मन करे तो यूट्यूब पर आप देख लीजिएगा कि how to use an abacus, उससे आपको काफ़ी आइडिया लग जाएगा। तो 1601 से लेकर 1602 के बीच में आपको ये आपकी अबेकस मैकेनिकल डिवाइस लोगों के द्वारा यूज़ करती हुई नजर आई। 1602 के बाद हम आगे बढ़ते हैं और हम पहुंचते हैं 1617, जहां पर आपको नजर आता है नेपियर्स बोन्स। किसके द्वारा इसका इन्वेंशन किया गया? जॉन नेपियर के द्वारा। कहाँ से आई भाई साहब? आपके स्कॉटलैंड से हैं। और अगर हम बात करें इसके कैरेक्टरिस्टिक्स यानी कि विशेषताओं की, तो आपको नजर आएगा कि ये एक आपका थ्री डी स्ट्रक्चर प्रोवाइड करेगा। 0 से लेकर 9 तक की आपको यहाँ पर नंबर्स नजर आएंगे। ग्राफिकल स्ट्रक्चर कैलकुलेटिंग रिजल्ट्स आपको यहाँ पर दिखाएगा। अब किस किस जगह पर आपके इसके अनुप्रयोग यानी कि इसका आपका इस्तेमाल नजर आएगा, जैसे कि कुछ नंबर्स का आपको मल्टीप्लिकेशन यानी कि गुना करना हो। अगर आपको कुछ टेक्नोलॉजी की बात करें, देखो मैंने आपको आपके पीवाईक्यूज में एक सवाल कराया था कि टेक्नोलॉजी जो आप यूज कर रहे थे नेपियर बोन्स के जरिए चीजों को कैलकुलेट करने के लिए, इसको क्या कहा जाता था? उसको बोला जाता था आपका रबडोलोगिया। तो ये एक सवाल के फॉर्म में आपका बन चुका है, तो इसको भी आपको याद रखना है। कल को अगर पूछा जाएगा कि बताइए कि जॉन नेपियर के द्वारा हम जो टेक्नोलॉजी यूज करते हैं आपके नंबर्स को कैलकुलेट करने के लिए या फिर डिजायर रिजल्ट को कैलकुलेट करने के लिए, उसको क्या कहा जाता है, तो that will be the रबडोलोगिया। अगली चीज हमारे सामने आती है पास्कलाइन। 1642 का ये टाइम है। बेलिस पास्कल फ्रांस के द्वारा, जो कि फ्रांस से हैं, इनके द्वारा आपके इस डिवाइस का इन्वेंशन किया गया। इसके अलावा सवाल आपका यहाँ पर बन जाता है आपके SSC के लिए कि बताइए कि वो पहली कौन सी मैकेनिकल डिवाइस थी, मैकेनिकली परफॉर्म्ड डिवाइस की मैं बात कर रहा हूँ, जहां पर आप ऐड करते हुए नजर आ रहे हो। अगर हम इसके यूजेस की बात करें तो किस चीज़ का आप इस्तेमाल कर रहे हो कि दो नंबर अगर आपको दिए जाए तो आप उनको ऐड और सब्ट्रैक्ट करने का यहाँ पर काम कर सकते हो। तो इस प्रकार का आपका नेपियर बोन्स नजर आएंगे, जिसके अंदर मैंने अभी आपसे पीछे बात कही थी, और इस टेक्नोलॉजी को हमने क्या क्या नाम दिया था वो भी मैंने आपसे बताया, रबडोगियर। इसके अलावा पास्कलाइन का मैंने जिक्र किया, ये आपकी पहली मैकेनिकल डिवाइस थी जहां पर आप एडिशन एंड आपके सब्ट्रैक्शन जैसे काम करने के लिए इसको यूज करते नजर आए। <coughs> आगे बढ़ते हैं, अगला है आपका जैक्वार्ड्स लॉ। अब देखो ये धीरे धीरे करके हम आगे की तरफ बढ़ रहे हैं।
यानी कि आगे चल के हमें कुछ और चीज़ें नज़र आएंगी, आपके इस कंप्यूटर हिस्ट्री के अंदर आपको कुछ और नए नए तरीके नज़र आएंगे। अब इनके सवाल बनते हैं तो इसलिए इन चीज़ों का डिस्कशन यहाँ पर करना ज़रूरी है। अगला है आपका जैकवर्ड लूम, जो कि 1801 के अंदर आपका इन्वेंट करा गया। जोसेफ मैरी जैकवर्ड के द्वारा इसकी इन्वेंशन करेगी, फ्रांस से आपके संबंधित है। क्या इसकी विशेषताएं हैं, क्या इसके आपको कैरेक्टरिस्टिक्स नजर आएंगे, तो यहाँ पर आपको नजर आएगा silk based pattern. Punch card आपके यहाँ पर यूज हुआ करते थे आपके सीक्वेंस ऑफ ऑपरेशंस को लेकर। कैसे देखेगा ये आपका, कुछ इस प्रकार का नजर आएगा। इसको बोला जाता था आपका जैकवर्ड लूम, और यहीं से आपका सवाल बन जाता है। ठीक है, तो ये एक चीज है जो कि याद रखनी है, जैकवर्ड लूम। और सवाल आपका कैसा बनता है कि बताइए कि सबसे पहली बार जो पंच कार्ड आपके यूज करेंगे वो किसके द्वारा करेंगे, तो वहां पर आपको याद रखना है जैकवर्ड लूम। ठीक है, इसके अलावा कहाँ पर कौन सी एरिया के अंदर इसका इस्तेमाल होता था, देखो टेक्सटाइल इंडस्ट्री के अंदर प्रोसेस को सिंप्लीफाई करने के लिए इसका इस्तेमाल करा जाता था। जैकवर्ड लूम के बाद हम आगे बढ़ते हैं और हम पहुंचते हैं एनालिटिकल इंजीनियर इंजन के अंदर 1837 में। यहाँ पर आपको चार्ल्स बेबेज नजर आएंगे जो कि लंदन से संबंधित हैं और फादर ऑफ कंप्यूटर इनको कहा जाता है। चार्ल्स बेबेज इनका नाम है। पता नहीं कितनी बार ये सवाल आपके SSC के पेपर के अंदर पूछा गया है। ठीक है, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज है। और किस चीज को लेकर जाने जा रहे हैं आपके चार्ल्स बेबेज, ये भी देखिएगा। एनालिटिकल इंजन कैसा दिखता था ये एनालिटिकल इंजन, ये आपको इस प्रकार से दिखता था। ठीक है, तो फर्स्ट जनरल पर्पस का कंप्यूटर आपको यहाँ पर नजर आता है। और जो स्टोर्ड प्रोग्राम थे वो in the form of pegs, जिन्हें बैरल्स भी कहा जाता था, उसमें यूज करे जाते थे। डेसिमल मशीन थी, साइन एंड मैग्नीट्यूड रिप्रेजेंट यहाँ पर करा जाता था किसी भी नंबर का। तो एनालिटिकल इंजन यहाँ पर आपको नजर आएगा जिसके अंदर आपको चार्ल्स बेबेज नजर आएंगे। ठीक है सर, आप प्लस पे पढ़ाते हैं? हाँ जी, हम प्लस पे भी पढ़ाते हैं। शिवानी बोल रहे हैं Charles Babbage was from London ना, तो इंग्लैंड, तो इंग्लैंड, हाँ मतलब लंदन इंग्लैंड यार। ठीक है, ओके। इसके बाद हम अगली चीज देखेंगे आपका टैबुलेटिंग मशीन। 1890 का ये टाइम है। आपके अमेरिका के हरमन होलरिथ यहाँ पर आपको नजर आएंगे। और यहाँ से सवाल बनता है कि फर्स्ट इलेक्ट्रोमैकेनिकल मशीन दिए गए विकल्प में से किसके द्वारा आपकी इन्वेंट करी गई या फिर उसको क्या कहा गया। तो ये एक चीज आपको यहाँ पर नजर आई, टैबुलेटिंग मशीन। कैसी दिखती है भाई आपकी ये टैबुलेटिंग मशीन? कुछ इस प्रकार की। ठीक है, तो हमने इसको नाम दिया टैबुलेटिंग मशीन। उसके बाद आएगा आपका मार्क वन 1944। ठीक है, 1944, जिसके अंदर आपको नजर आएंगे अमेरिका के हावर्ड आइकन। डेटा यहाँ पर मैनुअली एंटर करा जा सकता था। कैसा दिखता है ये आपका मार्क वन? ये दिखता था कुछ इस प्रकार का, जहां पर इस प्रकार से मल्टीपल जो लोग थे वो आपको अलग-अलग एरिया के अंदर इन्वॉल्व नजर आएंगे। आईबीएम इंडस्ट्रीज ने इसको शुरू किया था, ये आपको याद रखना है। वर्ल्ड वॉर के टाइम पर जो वॉर एफर्ट है उनके लिए, उनको रिड्यूस करने के लिए आपका मार्क वन इसका इस्तेमाल किया गया।
आगे बढ़ते हैं, आपके सामने आता है एनिएक और सवाल बनता है आपका यहाँ से कि फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर दिए गए विकल्प में से कौन सा था? तो आपका आंसर बनेगा एनिएक। ये सवाल मैंने आपसे Unacademy की SSC कैटेगरी में प्लस प्लेटफॉर्म पर भी किया था, जब मैंने आपसे एनिएक का नाम लिया था। टाइम भी याद रखिएगा 1946 आपको यहाँ पर टाइम रखना है। साइंटिस्ट कौन है? जेपी एकर्ट और जे डब्ल्यू मॉकले यहाँ पर आपको नजर आएंगे, जो कि फर्स्ट इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर की यहाँ पर इन्वेंशन के लिए जाने गए। 20 एक्यूमुलेटर्स का एक कॉम्बिनेशन था। किस एरिया के अंदर इसका इस्तेमाल करा गया? वेदर प्रेडिक्शन के लिए, एटॉमिक एनर्जी कैलकुलेशंस के लिए, साइंटिफिक पर्पसेस के लिए आपका एनिएक का इस्तेमाल किया गया। उसके बाद आता है आपका एडसेक, और ये आपका सवाल बनाता है कि भाई बताइए कि पहला वो कंप्यूटर जो कि आपको स्टोरेज कैपेसिटी प्रोवाइड करता है, यानी कि पहला कंप्यूटर जो कि आपको स्टोरेज क्षमता प्रदान करता है, तो ये आपको नजर आता है एडसेक। 1949 के अंदर इसको आपका इजाद किया गया। केपेबल होता है अलग-अलग प्रकार से मेमोरी और स्टोरिंग इंस्ट्रक्शंस को आपका स्टोर करने के लिए। तो ये हमने एक और जाना यहाँ पर याद रखिएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे हमें देखिए नजर आएगा एनिएक, जो कि हमने बात करी थी, ये आपका पहला कंप्यूटर था जिसको हमने यहाँ पर जाना कि ये आपका इलेक्ट्रॉनिक डिजिटल कंप्यूटर था। उसके बाद हमने एडसेक जाना, जहाँ पर आपको स्टोरेज कैपेसिटी भी प्रोवाइड करी जा रही थी। तो these were some of the forms जो कि हमें याद रखनी है। आगे बढ़ते हैं, आगे हमें नजर आएगा आपका यूनिवैक, 1951 का ये टाइम है। First general purpose electronic computer जहां पर लार्ज अमाउंट ऑफ इनपुट और आउटपुट आपको देखने के लिए मिला, वो रहा आपका यूनिवैक। अब देखो ये जो मैंने यहाँ पर आपको इनके कैरेक्टरिस्टिक्स दिखा रहा हूँ ना, यानी कि इनकी विशेषताएं की हम बात कर रहे हैं, वही आपके बन जाते हैं आपके पेपर के अंदर के सवाल। आधे लोग जब मैं एमसीक्यू के क्वेश्चंस करा रहा था तो बोल रहे थे कि सर थ्योरी कैसे करनी है, थ्योरी कैसे करनी है। तो ये है भाई आपकी थ्योरी। मैंने कहा था कि थ्योरी बड़ी बोरिंग सी होती है, क्योंकि देखो इसमें मैं आपको ये तो बता नहीं पाऊंगा कि भाई देखो एक और एक को जोड़कर आपका दो कैसे बनता है। अब देखो ये अगर पूछा जाएगा पेपर के अंदर कि भाई बताइए कि पहला जनरल पर्पस का इलेक्ट्रॉनिक कंप्यूटर जहां पर आपको बहुत बड़ी मात्रा में इनपुट और आउटपुट इंस्ट्रक्शंस देने का मौका मिलता है, तो दैट वाज द यूनिवैक। अब आपको तो मार्क करना ही करना है, अब आप इसमें बताइए क्या कर सकते हैं, ठीक है। तो इसीलिए मैं ये लेकर आया हूँ। इसके अलावा अगली चीज़ हमारे सामने आती है आईबीएम 650 कंप्यूटर, जो कि 1953 के अंदर आता है। आईबीएम कंपनी इसकी शुरुआत करती है और, uh, प्रोवाइडेड इनपुट आउटपुट यूनिट्स जहां पर कन्वर्ट करा गया अल्फाबेटिकल एंड स्पेशल कैरेक्टर्स को दो डिजिट डेसिमल कोड के अंदर, और यही कहलाएगा आपका क्या, आपका बाइनरी सिस्टम।
ठीक है, तो बाइनरी सिस्टम के अंदर अलग-अलग चीज़ों को, अलग-अलग अल्फ़ाबेट्स को अलग-अलग प्रकार से आपका डिनोशन करने की कोशिश करेगी। तो ये एक तरीके से मॉडर्न टेक्नोलॉजी के आपके कंप्यूटर्स की यहाँ से स्टार्टिंग हो चुकी है। किस एरिया के अंदर इसका इस्तेमाल करा जा रहा है? जो पेरोल प्रोसेसिंग होती है वहाँ पर, यानी कि किसी भी कंप्यूटर के अंदर जो एम्प्लॉयज़ होते हैं उनकी पेरोल प्रोसेसिंग के अंदर, ऑयल रिफाइनरी डिजाइनिंग के अंदर आपको I B M six fifty computers का नजर आएगा देखना। तो ये है आपका I B M six fifty computer. ये इस प्रकार से आपके एक इंडिविजुअल लोगों को बैठा दिया जाता था, सारे पेरोल डिवाइसेस के इनपुट्स यहाँ पर मांग लिए जाते थे, एंड then accordingly आपकी चीज़ें आगे की तरफ प्रोवाइड करा दी जाती थी। यूनिवैक का ऑलरेडी हमने डिस्कशन कर लिया, ठीक है। इसके बाद क्या है भाई, इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं और बात करेंगे अब जनरेशन्स की, कि कंप्यूटर की कितनी पीढ़ियां नजर आते हैं, क्योंकि यहाँ से आपके पता नहीं कितने सवाल बनते हैं, ठीक है। ओके, बताइए भी अगर अभी तक किसी को कोई डाउट हो तो पूछिएगा। किसी को कोई भी डाउट हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, क्योंकि ये मैं एक घंटे की क्लास रखूंगा। आपके जो चैप्टर्स हैं उनको फटाफट से इन थ्योरीज के ज़रिए निपटाने का काम करूंगा। तो एक एक करके आपको अगर कोई इशू है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं, बताइए। ठीक है, तो आगे बढ़े। तो चलिए फिर जनरेशन्स की बात करते हैं, क्योंकि जनरेशन से आपके कई सारे सवाल बनते हैं और आ, सवाल पेपर के अंदर आपने देखा होगा, क्योंकि जब हम जनरेशन्स की बात करेंगे तो अलग-अलग टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट्स आपको नजर आएंगी। जब मैं फर्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर्स की बात करूंगा तो वहाँ पर आपको अलग प्रकार की टेक्नोलॉजी नजर आएगी। जब मैं सेकंड टाइप के जनरेशन की तरफ जाऊंगा तो वहाँ पर आपको अलग प्रकार की टेक्नोलॉजी नजर आएगी। और यहीं से आपका SSC आपके सवालों को उठाकर पूछ लेता है और हमें उसी के लिए तैयार रहना है। तो सबसे पहली चीज़ है कि sir what is actually this पीढ़ी, यानी कि जनरेशन ऑफ कंप्यूटर से आपका तात्पर्य क्या है। देखो, जब हम किसी भी एरिया के अंदर, किसी भी एरिया के अंदर रेगुलर डेवलपमेंट देख रहे होते हैं तो अलग-अलग टाइम पीरियड के अंदर आकर हमें उनका एक अलग रूप नजर आता है और वो एडवांसमेंट होती है उनकी टेक्नोलॉजीज के अंदर। तो जैसे जैसे करके हम अपने इन इम्प्रूवमेंट्स को देख रहे होते हैं और जब जब टाइम पर इन इम्प्रूवमेंट्स को देखा जा रहा होता है तो इन पूरे के पूरे सिस्टम को हम जनरेशन के रूप में डिफाइन कर देते हैं। कंप्यूटर्स की अगर हम बात करें तो वो आपके इलेक्ट्रोमैकेनिकल जनरेशन से पहले जब मैंने बात करी थी इलेक्ट्रोमैकेनिकल फॉर्म में हमें नजर आते थे। और जब हम जनरेशन्स की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको बहुत सारे मेजर टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट देखने के लिए मिलेंगे, जो कि फंडामेंटली तरीका और कंप्यूटर को ऑपरेट करने का जो वे था उसको चेंज करते हुए नजर आएंगे। तो आइए फिर जब हम बात करते हैं फर्स्ट जनरेशन की, तो फर्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर्स आपको नजर आते हैं नाइनटीन फोर्टीज से नाइनटीन फिफ्टी के बीच में।
जो डिवाइस आपकी यहाँ पर यूज हुआ करती थी वो हुआ करती थी वैक्यूम ट्यूब्स। और यहीं से आपका SSC आपसे सवाल पूछ लेता है कि भाई बताइए कि which generations of computers were using the vacuum tubes as the switching devices. Storage के लिए आपको यहाँ पर कई सारे मैग्नेटिक ड्रम्स इस्तेमाल करते हुए देखने के लिए मिले। ऑपरेटिंग सिस्टम यहाँ पर आपको बैच ऑपरेटिंग सिस्टम नजर आ रहा था, जहाँ पर आपको बाइनरी नंबर्स 0 और 1 के फॉर्म में ऑपरेटिंग नजर आ रहे थे। अगर हम लक्षण यानी कि कैरेक्टरिस्टिक्स की बात करते हैं तो फास्टेस्ट कंप्यूटिंग डिवाइस थी, लार्ज अमाउंट लेकिन हीट जनरेट करती थी और नॉन प्रॉफिटेबल थी, क्योंकि काफ़ी ह्यूमन एफर्ट और काफ़ी सारी मशीनरी और आपको यूजेस के लिए जो रॉ मटेरियल्स हैं उसका इस्तेमाल यहाँ पर करने के लिए मिलता था। इसकी वजह से ये आपका उतना ज़्यादा छाप नहीं छोड़ पाई, लेकिन वही है कि जब हम शुरुआती दौर में होते हैं तो हमें नजर आता है। उसके बाद एप्लीकेशंस साइंटिफिक पर्पसेस के लिए आप इनको यूज़ करोगे, जैसे कि हमने एनिएक, यूनिवैक और मार्क वन की बात करी थी पीछे, उनके फॉर्म में आप इन फर्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर्स का इस्तेमाल देखोगे। अगली चीज़ है भाई हमारा सेकंड जनरेशन 56 से लेकर 63 यानी कि 56 से लेकर 63 आपको नजर आएंगे आपके सेकंड जनरेशन ऑफ कंप्यूटर्स। किन चीज़ों का इस्तेमाल होने लगेगा आपका यहाँ पर ट्रांजिस्टर्स का, जो कि किसके बने होंगे, सेमीकंडक्टर्स। तो यहीं से पूछ लेगा आपका SSC कि भाई बताइए कि जो सेकंड जनरेशन ऑफ कंप्यूटर्स है वहां पर आपका किन चीज़ों का इस्तेमाल होता था, तो वहां पर आप आंसर करोगे ट्रांजिस्टर्स का। मैग्नेटिक कोर टेक्नोलॉजी आपके यहाँ पर यूज हुआ करती थी, जो आपकी टाइम पीरियड था आपके डिजायर रिजल्ट को निकालने के लिए वो आपका 10 माइक्रोसेकंड्स तक हुआ करता था। असेंबली लैंग्वेज हाई लेवल की आपके यहाँ पर यूज होती थी। अगर आप लक्षणों की बात करेंगे तो आप पहले से यहाँ पर आप ज़्यादा रिलायबल नज़र आ रहे हैं। जो हीट आपको फर्स्ट जनरेशन के कंप्यूटर के अंदर नज़र आ रही थी उससे थोड़ा कम हो चुकी है। और किस एरिया के अंदर आप इसका इस्तेमाल कर रहे हैं, तो आप यहाँ पर प्रोडक्शन एरिया के अंदर आपके इन सेकंड जनरेशन के कंप्यूटर्स को यूज होता हुआ देखते हैं। अब हम आगे बढ़ते हैं और बढ़ते हैं आपके 1964 से आपके 1971 तक। क्या इस्तेमाल होने लग गया है, अब आपके होने लग गए हैं इंटीग्रेटेड सर्किट्स। जिसने भी मेरे पी वाई क्यूज यानी कि एम सी क्यूज करे होंगे मेरे SSC के प्लस क्लासेस के अंदर, ये हर चीज़ को मैंने सवाल के फॉर्म में आपसे वहां पर बताया है कि थर्ड जनरेशन के अंदर आप किन चीज़ों का इस्तेमाल कर रहे हैं, आईसी की फुल फॉर्म क्या होती है, इंटीग्रेटेड सर्किट कहते हैं, किससे मिलकर बना होता है, सिलिकॉन से मिलकर बना होता है। और यही चीज़ें देखिए यार आपकी वहां पर पेपर में पूछी जाती हैं। जब हम बात करते हैं आपकी स्टोरेज या फिर आपके प्रोसेसिंग पार्ट की, तो इसकी स्पीड और थोड़ी सी इंक्रीज हो चुकी है। और अगर हम बात करें कि किस टेक्नोलॉजी को आप यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं, तो अब आपकी यूज़ हो चुकी है आपकी हाई लेवल लैंग्वेज, जैसे कि हम फोर्ट्रॉन, कोबॉल और एल्गोल की बात करेंगे। जब हम कंप्यूटर लैंग्वेज का डिस्कशन करेंगे तो इन सभी का डिस्कशन करेंगे। आप घबराइएगा मत कि सर ये फोर्ट्रॉन क्या होता है, ये कंप्यूटर लैंग्वेज क्या होती है। वो आपके एक डिजायरेबल सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस का फॉर्मेशन होता था, उनका एक पैटर्न हुआ करता था जिनको हम लैंग्वेज का नाम देते हैं, जिसको आपके कंप्यूटर को रीड करने के लिए उन सॉफ्टवेयर्स को इनपुट कराया जाता था कंप्यूटर्स के अंदर।
कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं भाई? पावर बहुत ज़्यादा कम कंज्यूम करता है, टेक्नोलॉजी यहाँ पर आपको काफ़ी ज़्यादा सोफिस्टिकेटेड फॉर्म में नज़र आती है। तो ये आपको थर्ड जनरेशन के आपको यहाँ पर नज़र आए और इसका इस्तेमाल कहाँ पर हो रहा है? डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम के अंदर। इसके बाद हम पहुँचेंगे आपके फोर्थ जनरेशन, जहाँ पर आपको 1971 से आज तक का नज़र आता है। अब आप यहाँ पर यूज़ करोगे आपके large scale integrated circuit micro processors को। सेमीकंडक्टर मेमोरीज आपको यहाँ पर नज़र आएंगी, प्रोसेसिंग तेज़ी आपकी बढ़ चुकी है, ऑपरेटिंग सिस्टम में आपको यहाँ पर अलग अलग सेक्शंस नज़र आएंगे, पास्कल, एडा, कोबोल, फोर्ट्रॉन की एडवांस टेक्नोलॉजीज लैंग्वेजेस आपकी यहाँ पर इस्तेमाल होंगी। और अगर मैं इनकी कैरेक्टरिस्टिक्स यानी कि विशेषताओं की बात करूंगा तो अब आप और ज़्यादा रिलायबल इनके ऊपर होने लगोगे, आप इनको आराम से एक जगह से दूसरी जगह पर ले जा पाओगे। जनरेशन बेटर यहाँ पर आपको नजर आएगी अगर आपको कम्युनिकेशन एरिया के अंदर बात करनी हो, रिसोर्सेज को शेयर करना हो, तो these were some of the characteristics. और उसके बाद हम आते हैं कि हम प्रेजेंटली और प्रेजेंट के आगे क्या देखने वाले हैं, तो वहां पर आपको नजर आएंगे super large scale integrated chips. और ये इन्वॉल्वमेंट आपको किसकी तरफ लेकर जाती है? आपकी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की तरफ, यानी कि रोबोटिक्स की तरफ। तो ये हमने अभी तक जनरेशन्स को जाना, थोड़ा सा समअप कर देते हैं। जब हम फर्स्ट जनरेशन का डिस्कशन करते हैं तो हम वहाँ पर वैक्यूम ट्यूब्स को इस्तेमाल कर रहे थे। जब हम सेकंड जनरेशन ऑफ कंप्यूटर्स का इस्तेमाल करते हैं तो हम वहाँ पर ट्रांजिस्टर्स को इस्तेमाल करते हैं। थर्ड जनरेशन कंप्यूटर्स के अंदर आपकी बाइनरी यूनिट्स का लैंग्वेज इस्तेमाल होने लग गया था, जहाँ पर आप आईसी यानी कि इंटीग्रेटेड सर्किट्स को यूज़ कर रहे थे। और जब हम फोर्थ जनरेशन यानी कि जो प्रेजेंटली हम यूज़ करते हैं तो वहाँ पर आपके माइक्रो प्रोसेसर्स यूज़ होने लगते हैं। और इसके बाद जो आपको फिफ्थ जनरेशन नज़र आने वाले है वहाँ पर आपको नज़र आएंगे आपके क्वांटम कंप्यूटर्स, जो कि आपको आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और रोबोटिक्स जैसे एरिया के अंदर अपना इन्वॉल्वमेंट रखते हुए नजर आएंगे। ठीक है, तो अभी तक ये हमने जानी कुछ इंपॉर्टेंट जनरेशन्स जो कि हमारे पेपर के अंदर बनती हैं। आखिर में हमारे सामने आएंगे कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स और यहीं से बन जाते हैं आपके कई सारे SSC के क्वेश्चंस। तो यहां पर आप ध्यान दीजिएगा। पहला सवाल आपसे पूछा जाएगा कि दिए गए विकल्प में से बताइए कि भारत के अंदर डेवलप्ड पहला कंप्यूटर जो था उसका नाम क्या था। तो याद रहेगा आज के बाद, the name of that computer that was first computer जो कि डेवलप करा गया था, विकसित करा गया था भारत के अंदर, नाम था उसका सिद्धार्थ। उसके बाद दूसरा सवाल बनता है कि भाई बताइए कि आज के आधुनिक कंप्यूटर का जो जनक यानी कि फादर कहा जाता है वो किसको कहा जाता है, तो वो रहेगा आपका एलन ट्यूरिंग। तो ये चीज़ें याद रहेंगी, ये चीज़ें याद रखनी है। इसके बाद हम बात करते हैं आर्किटेक्चर। आर्किटेक्चर को लेकर क्या होता है कि आपके पूरे के पूरे कंप्यूटर सिस्टम में क्या-क्या होना है, आपके कीबोर्ड कहाँ रहेंगे, आपका सिस्टम कहाँ पर रहेगा। तो फर्स्ट आर्किटेक्चर अगर हम कंप्यूटर एरा के ऊपर देखते हैं तो वो आपको नजर आता है 1948 के अंदर जॉन वैन न्यूमैन, और यहाँ से आपका SSC सवाल पूछता है।
जब हम ट्रांजिस्टर्स की बात करते हैं जो कि सेकेंड जनरेशन के अंदर आपने इस्तेमाल होते हुए देखे, उनकी इन्वेंशन की बात कही जाएगी तो वो आपकी बेल लेबोरेटरी के अंदर इन्वेंट करेंगे, यानी कि उनको आविष्कार करा गया। इसके बाद आपको नजर आएंगे इंटीग्रेटेड सर्किट्स, जो कि आप अपने थर्ड जनरेशन कंप्यूटर्स के अंदर यूज कर रहे थे। कुछ इस प्रकार से आपको इंटीग्रेटेड सर्किट्स नजर आ रहे थे। तो इसको लेकर अगर आपके पूछा जाए कि किसने इसकी इन्वेंशन करी, तो 1958 जैक सेंट क्लेयर किल्बी। मैंने आपसे जो प्लस क्लास में सवाल पूछा था वहां पर भी मैंने इनके नाम पूछे थे। तो ये हमने कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स यहाँ पर देखे। इसके अलावा एक सवाल और मैंने पूछा था कि भाई जो आपके लेटेस्ट जनरेशन कंप्यूटर्स हैं वहां पर जो आपके सेट ऑफ इंस्ट्रक्शंस हैं उनका एग्जीक्यूशन आप कैसे कैसे सीक्वेंस में देखते हो, आप उनको पैरेलली भी देखते हो और सीक्वेंस में भी नजर आते हो। तो ये भी डिस्कशन मैंने आपसे आपके प्लस क्लासेस में किया है क्वेश्चंस के फॉर्म में, और ये सवाल बनते हैं। थोड़ा सा हम यहाँ पर कंप्यूटर्स का वर्गीकरण कर लेते हैं कि कितने पार्ट में आप अपने कंप्यूटर्स को क्लासीफाई करोगे। तो देखो मेनली आपको तीन प्रकार के यानी कि तीन प्रकार के यहाँ पर क्लासिफिकेशन नजर आएंगे। पहली चीज़ हम बात करेंगे कि आप अपने कार्य से संबंध में किस हिसाब से अपने कंप्यूटर्स को देखना चाहते हैं। दूसरी चीज़ के साइज़ के आधार पर आपके कंप्यूटर का किस प्रकार से वर्गीकरण नजर आता है और आप किन पर्पसेस के लिए अपने कंप्यूटर का इस्तेमाल करते हैं उसके लिए नजर आता है। तो सबसे पहले हम डिस्कस कर लेते हैं बेस्ड ऑन साइज। तो देखिए साइज के आधार पर हम आपके कंप्यूटर को कुछ इस प्रकार से विभाजित करते हैं, जहां के सबसे पहले आपके सामने आएंगे माइक्रो कंप्यूटर्स। लीस्ट पावरफुल होते हैं, लेकिन फिर भी आपके सबसे ज़्यादा यानी कि वाइडली स्तर पर यूज़ करते हुए यही कंप्यूटर नज़र आते हैं। पोर्टेबल होते हैं। अगर हम माइक्रो कंप्यूटर की बात करते हैं तो यहाँ पर आपको तीन बेसिक कैटेगरीज इनके फिजिकल इक्विपमेंट्स में नजर आती है, जहां पर आपकी सिस्टम यूनिट, आपकी इनपुट आउटपुट यूनिट और आपकी मेमोरी यूनिट नजर आती है। तो ये कहलाते हैं आपके माइक्रो कंप्यूटर्स। ठीक है, तो ये एक चीज है जहां पर हम बात कर रहे हैं किसकी, माइक्रो कंप्यूटर, जो कि हम बेस्ड ऑन साइज पहली कैटेगरी माइक्रो कंप्यूटर के फॉर्म में देख रहे थे। अब कौन-कौन सी वो चीज होती है, क्योंकि वहीं वहीं से आपके सवाल बन जाते हैं। जैसे मैंने आपसे आपको अपने प्लस क्लासेस पर जो एमसीक्यूज कराए थे, मैंने वहां पर आपसे पूछा था कि भाई बताइए कि जो आपके पीसीज होते हैं ये आपके किस प्रकार के कंप्यूटर के फॉर्म में जाने जाते हैं। तो मैंने वहां पर आपसे कहा था ये माइक्रो कंप्यूटर्स होते हैं। माइक्रो कंप्यूटर्स को आपने कैसे जाना, तो आपने इनको जाना कि आपको यहाँ पर जो फिजिकल इक्विपमेंट्स का कंसिस्टेंस नजर आएगा, जो आपको बुनियादी श्रेणियां नजर आएंगी, वहां पर आपको सिस्टम यूनिट नजर आएगा, इनपुट आउटपुट यूनिट नजर आएगा और आपको मेमोरी यूनिट नजर आएगा। तो क्या ये सारी की सारी चीजें आपको डेस्कटॉप कंप्यूटर या फिर आपके पीसीज में नजर आता है? बिल्कुल नजर आता है। आपकी आईसी टेक्नोलॉजी इसके अंदर इस्तेमाल होती है। इकोनॉमिकल कंप्यूटर्स होते हैं जो कि छोटे होते हैं, यानी कि साइज में छोटे होते हैं, और इनको कहा जाता है आपका माइक्रो कंप्यूटर्स का ही एक पार्ट।
दूसरी चीज़ आपके लैपटॉप्स, तो ये भी आपके माइक्रो कंप्यूटर्स के अंदर नजर आएंगे। अल्ट्रा बुक हो, नोटबुक हो, ये सारे के सारे आपके पोर्टेबल भी होते हैं और लाइट वेटेड भी होते हैं। और ये किस कैटेगरी के अंदर आ रहे हैं याद रखिएगा, ये सारे के सारे आपके माइक्रो कंप्यूटर्स के अंदर हम यूज कर रहे हैं। रिचार्जेबल बैटरी होती है, ये याद रखना है आपको। अगली चीज़ होती है आपके पाम टॉप कंप्यूटर्स, हैंडल्ड या फिर पाम टॉप कंप्यूटर्स बोलते हैं। स्मॉलेस्ट फॉर्म ही इनका आपको नजर आता है क्योंकि ये आपके पाम यानी कि हथेली में फिट हो जाते हैं, इस हिसाब से इनको पाम टॉप भी बोल देते हैं। और कुछ फंक्शंस जैसे कि आप फ़ोन बुक इस्तेमाल करना चाहते हैं, कैलेंडर्स आप अपने पास रखना चाहते हैं, तो उस फॉर्म में आप इन कंप्यूटर्स को यूज़ करते हो। इंसर्टेड कीबोर्ड आपको नज़र आता है, तो ये भी आपके माइक्रो कंप्यूटर्स का ही सेक्शन बनते हैं। चाहे आपका पीसी हो, आपका लैपटॉप हो, आपके पाम टॉप हो, आपका टैबलेट कंप्यूटर हो, all of these will be the आपके माइक्रो कंप्यूटर्स। इसके अलावा नेक्स्ट आपके माइक्रो कंप्यूटर के अंदर आते हैं आपके वर्क स्टेशन कंप्यूटर्स, यानी कि कई सारे कंप्यूटर्स का आपको एक कनेक्शन नजर आता है और अपने प्रोफेशनल काम को चलाने के लिए एक सीक्वेंस में आपने कनेक्ट करे हुए होते हैं ताकि आप एक सीक्वेंशियल डिजायर्ड रिजल्ट को अपनी स्क्रीन पर परफॉर्म कर पाएं। ठीक है, हर कोई आपका इस पूरे के पूरे सीक्वेंसिंग में इन्वॉल्व होता है। तो ये होते हैं आपके वर्क स्टेशन कंप्यूटर्स, ये भी आपके माइक्रो कंप्यूटर्स का पार्ट बने। तो हमने क्या क्या देखा, वर्क स्टेशन कंप्यूटर हो, टैबलेट हो, हैंडल्ड या फिर पाम टॉप कंप्यूटर हो, लैपटॉप हो, डेस्कटॉप हो, पीसी भी बोलते हैं, ये सारे के सारे आपके मिनी कंप्यूटर का पार्ट बने। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगली चीज हमारे सामने साइज के आधार पर जो आएगी वो आएगी आपका माइक्रो के बाद मिनी कंप्यूटर्स। स्मॉलर होंगे साइज के अंदर, फास्टर होंगे, कॉस्ट कम होगी, किससे? मेन फ्रेम कंप्यूटर से। अब ये मत कहना कि सर क्या माइक्रो कंप्यूटर से ज़्यादा है कम है, ऑब्वियसली देखो साइज के आधार में इनको हम बड़ा देख रहे हैं, लेकिन अगर हम मेन फ्रेम कंप्यूटर से इनकी तुलना कर रहे हैं तो उनसे अगर आप इनका साइज देखोगे तो कंपैरेटिवली स्मॉलर और आपको अपने हिसाब से फास्टर कैलकुलेशंस करते हुए नजर आएंगे, लो कॉस्ट होगा। सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ आपकी बनती है वो बनती है कि कुछ स्पेशल टास्क को परफॉर्म करना, जैसे कि कैड एप्लीकेशंस, कैड कैलकुलेशंस अगर आपको करनी है। तो मेरी प्लस क्लास के अंदर मैंने आपसे एक सवाल पूछा था कि बताइए कि जो आपके कंप्यूटर एडेड डिजाइन कैलकुलेशंस होती हैं उनको करने के लिए आपके कौन से प्रकार के कंप्यूटर्स को इस्तेमाल करा जाता है। तो मैंने वहां पर आपको आंसर बताया था मिनी कंप्यूटर्स। माइक्रो कंप्यूटर्स का इस्तेमाल मत कीजिएगा वहां पर, ठीक है। तो ये एक चीज़ है, अलग-अलग प्रकार के सर्वर के फॉर्म में भी आप इन मिनी कंप्यूटर्स का इस्तेमाल करते हो। कुछ मिनी कंप्यूटर्स की अगर हम बात करें तो ये आपको यहाँ पर देखकर नजर आएंगे, इनके फॉर्मेशन को आप याद रख सकते हो। मेनली जो आपके पेपर में सवाल बनता है वो बनता है कैड से, कि भाई कैड कैलकुलेशन से आपका कौन सा वो कंप्यूटर है जो कि नजर आता है। तो ये रहा था आपका मिनी कंप्यूटर। अब हम आ जाएंगे साइज के आधार पर आपके मेन फ्रेम कंप्यूटर्स के ऊपर। देखो लार्ज इंटरनल मेमोरी और स्टोरेज कैपेसिटी आपको इनके सॉफ्टवेयर्स के अंदर नजर आती है। अगर मैं बात करूं कि आज के टाइम का जो बिजनेस वर्ल्ड है वो आपके इन मेन फ्रेम कंप्यूटर्स के ऊपर ही काम करता है।
बहुत सारे हार्ट ऑफ नेटवर्क आपको यहाँ पर नजर आते हैं। जैसे कि मैं अगर आपसे कहूँ कि आपकी पूरी की पूरी ऑर्गेनाइजेशन है, आपने एक कैलिफोर्निया के अंदर, एक इंडिया के अंदर, एक ऑस्ट्रेलिया के अंदर, एक आपने कहीं और, इस पूरे के पूरे सेट ऑफ कलेक्शंस को कनेक्ट करने के लिए आप मेन फ्रेम कंप्यूटर्स के इस्तेमाल करते हैं। बिजनेस वर्ल्ड की बैकबोन के रूप में इसको जाना जाता है। तो ये आपके रहते हैं मेन फ्रेम कंप्यूटर्स। उसके बाद आते हैं आपके super computers, most expensive fastest machines के रूप में इनको जाना जाता है। अलग-अलग प्रकार के ऑब्जेक्टिव्स को लेकर आप हाई प्रोसेसिंग स्पीड और बाकी के कंप्यूटर के कंपैरिजन में इनकी देखते हैं। सुपर कंप्यूटर्स की बात करेंगे तो most powerful, large in size, memory की बात करें तो उसमें भी आपको एक बहुत बड़ा रूप इनका नजर आता है बाकी के कंप्यूटर की तुलनाओं में। तो ये एक हमने सुपर कंप्यूटर के फॉर्मेशंस को यहाँ पर जाना। अब हम इनका इस्तेमाल क्यों करते हैं, तो हाईली कैलकुलेशंस को, कुछ इंटेंसिव टास्क को अगर हमें करना हो, जैसे कि वेदर फोरकास्टिंग करनी हो, न्यूक्लियर रिसर्च करनी हो, मिलिट्री एजेंसीज को आपको रेगुलेट करना हो, साइंटिफिक रिसर्च लेबोरेटरीज के अंदर आपको यूज करना हो, तो वहां पर आपके यूज होते हैं आपके सुपर कंप्यूटर्स। ये सारे के सारे डिस्कशंस को एमसीक्यू के फॉर्म में मैंने अपनी प्लस क्लास के अंदर भी करा। उसके बाद आते हैं हम कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट के ऊपर। तो आपको नजर आएगा सी आर ए वाई यानी कि सी रे वन, ये वर्ल्ड का पहला सुपर कंप्यूटर है जिसको सी मोर आर सी रे के द्वारा 1976 के अंदर आपका इंट्रोड्यूस करा गया। तो यहां पर आपसे पूछा जाएगा कि दिए गए विकल्प में से बताइएगा कि वो कौन सा पहला सुपर कंप्यूटर है जो कि विश्व का पहला सुपर कंप्यूटर है। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। ये एक चीज थी। माइक्रो, शिवानी बोल रहे हैं मिनी और micro which is in smaller size. देखो जब हम बात करते हैं मिनी माइक्रो की तो माइक्रो आपका आता है स्मॉलर साइज के अंदर। ठीक है, इसके बाद हम यहाँ पर डिस्कशन कर रहे हैं आपके सुपर कंप्यूटर्स की, तो सीरे आपका हो जाएगा यहाँ पर पहला वर्ल्ड का सुपर कंप्यूटर। दूसरा बनेगा हमारे सामने परम। ये पहला सुपर कंप्यूटर होगा जो कि भारत के अंदर नाइनटीन नाइनटीन के नाइनटी के अंदर आपका डेवलप करा गया। तो ये एक फैक्ट के रूप में आपको चीज यहाँ पर याद रखनी है। उसके बाद आएगा हमारे सामने परम ईशान। ये लेटेस्ट मशीन है जो कि परम आपकी सीरीज का ही एक रूप है। आईआईटी गुवाहाटी के अंदर 20 सितंबर 2016 के अंदर इसको आपका स्टैब्लिश करा गया था। तो ये एक बनता है आपका परम ईशान। तो अभी तक हमने जितनी भी चीज़ें देखी वो उनके साइज़ के आधार पर देखी। तो साइज़ के आधार पर हमें कैसे कैसे नजर आया, मैं दोबारा से रिपीट कर देता हूँ। सबसे पहले आपको आपके माइक्रो कंप्यूटर्स नजर आए। माइक्रो कंप्यूटर्स के हमने रूप देखे कई सारे। माइक्रो कंप्यूटर्स के बाद हम मिनी कंप्यूटर्स एक एक करके साइज़ को हम ऊपर ले जा रहे हैं। माइक्रो कंप्यूटर्स का साइज़ जो था वो सबसे कम था, फिर मिनी कंप्यूटर्स आए, फिर मेन फ्रेम कंप्यूटर आए, फिर सुपर कंप्यूटर आए। और सुपर कंप्यूटर्स के बाद हमने कुछ फैक्ट्स जाने जहाँ पर C R A Y first था वर्ल्ड का सुपर कंप्यूटर, परम भारत के अंदर डेवलप्ड पहला सुपर कंप्यूटर था। परम ईशान लेटेस्ट हमारे देश के अंदर स्टैब्लिश्ड आपका परम सीरीज का एक आपका सुपर कंप्यूटर है जिसे आईआईटी गुवाहाटी के अंदर आपका स्टैब्लिश्ड किया गया।
अब हम बात करेंगे बेस्ड ऑन वर्क, यानी कि कार्य के आधार पर आपको जो ये कंप्यूटर्स हैं ये कितनी कैटेगरीज के अंदर नजर आएंगे। सबसे पहला आपको नजर आएगा आपका एनालॉग कंप्यूटर। मैंने आपसे जब अपनी SSC की कैटेगरी के अंदर प्लस पर एमसीक्यूज का डिस्कशन किया था तो मैंने वहां पर भी डिस्कशन किया था इसका। तो जब मैं एनालॉग कंप्यूटर का डिस्कशन करता हूं तो आपको यहाँ पर ऑपरेशंस नजर आएंगे अलग-अलग प्रकार के। जैसे कि जब मैं एनालॉग कंप्यूटर का डिस्कशन करता हूं तो यहाँ पर जो ये कंप्यूटर्स आपके कैरी करते हुए नजर आएंगे ऑपरेशंस, वो आपके अर्थमेटिक एंड लॉजिकल ऑपरेशंस करते हुए नजर आएंगे by manipulating and processing the data. जैसे कि आपके स्पीडोमीटर हो, आपके सिस्मोग्राफ हो, यानी कि आपकी इलेक्ट्रिक पल्सेस आपकी यहाँ पर यूज होंगी। ठीक है, तो ये होते हैं आपके एनालॉग कंप्यूटर। अगर मैं एनालॉग कंप्यूटर की और बात करूं तो एनालॉग कंप्यूटर आपके कई सारे मैथमेटिकल ऑपरेशंस को करते हुए नजर आएंगे, साथ-साथ में कंटिन्यू करते हैं आपके ये वेरिएबल मैथमेटिकल ऑपरेशंस को, मैकेनिकल और इलेक्ट्रिकल एनर्जी का इस्तेमाल ये इस्तेमाल यहाँ पर करते हैं, यूटिलाइज ही करते हैं, उपयोग करते हैं। तो ये आपका सेक्शन नजर आएगा एनालॉग कंप्यूटर का। दूसरी चीज होती है कि भाई वर्क के आधार पर ये डिजिटल कंप्यूटर क्या होता है। देखो, जो काम करने का इनका आपका सीक्वेंसिंग होता है वो बाइनरी डिजिट्स में कैलकुलेशन करने का होता है, जो कि पीछे यानी कि जब मैंने आपसे बात करी किसकी, आपकी एनालॉग कंप्यूटर की, तो मैंने वहां पर आपके इलेक्ट्रिकल पल्सेस आपको बताए। जैसे कि मैंने सिस्मोग्राफ की बात करी थी आपसे, आपके स्पीडोमीटर की बात कही थी। लेकिन जब मैं डिजिटल कंप्यूटर की बात करता हूं तो यहाँ पर आप बाइनरी डिजिट्स का इस्तेमाल करते हुए अपनी कैलकुलेशंस को करोगे। डिजिटल कंप्यूटर की अगर हम बात करें कि ये आपके सिर्फ मैथमेटिकल कैलकुलेशंस ही नहीं, कई सारे आपके डिजायर्ड ग्राफिक्स को भी यहाँ पर अलग-अलग कंबाइंड फॉर्म में प्रोड्यूस करते हुए नजर आएंगे। जैसे कि आपका साउंड हो, इसमें आपका डेस्कटॉप या फिर पीसी जैसी चीज़ें डिजिटल कंप्यूटर के फॉर्म में नजर आती हैं। इसके बाद आते हैं भाई आपके हाइब्रिड कंप्यूटर्स। अब हाइब्रिड कंप्यूटर्स, मैंने आपको आपके प्लस की एमसीक्यू क्लास के अंदर भी ये सवाल पूछा था कि what are the hybrid computers, तो आपको मैंने कहा था कि आपका एनालॉग और आपके डिजिटल कंप्यूटर को सम अप कर दीजिए, यानी कि उनका एक आप कॉम्बिनेशन निकाल दीजिए, तो वो कहलाते हैं आपके डिजिटल कंप्यूटर्स। आपको अगर एग्जाम्पल के तौर पे पूछा जाए कि भाई हॉस्पिटल के अंदर जैसे कि ईसीजी हो या फिर डायलिसिस हो, इनके अंदर इस्तेमाल करी जाने वाली मैकेनिकल कंप्यूटर्स को आप कौन सा रोल देते हैं, तो वो होते हैं आपके हाइब्रिड कंप्यूटर्स। ठीक है, अब हम बेस्ड ऑन पर्पसेस यानी कि उद्देश्य के आधार पर आपके इन कंप्यूटर को डिवाइड करेंगे। तो सबसे पहले हम बात करेंगे जनरल पर्पस कंप्यूटर्स। तो जनरल पर्पस कंप्यूटर्स आपके कौन होंगे, वो कि जो कि आपकी जनरली अलग-अलग वैरायटी ऑफ प्रॉब्लम्स को आपके प्रोग्राम की इंस्ट्रक्शंस के आधार पर आपको प्रोवाइड कराएंगे। जैसे कि आपको एक स्मॉल डेटाबेस बनाना हो, आपको कैलकुलेशंस करनी है, आपको अकाउंटिंग करनी है, तो वहां पर आपको आपके वर्क के आधार पर नजर आएगा आपका जनरल पर्पस कंप्यूटर। अगला है भाई स्पेशल पर्पस कंप्यूटर। जैसे मैं आपसे बात करता हूं आपकी ऑटोमेटिक एयरक्राफ्ट लैंडिंग की, मैं आपसे बात करता हूँ आपके कैलकुलेटर्स की, मैं आपसे बात करता हूँ आपके एटीएम मशीन्स की। तो ये सारी की सारी चीज़ें क्या है, इनका एक स्पेशल पर्पज़ है जिसको लेकर आपके इन कंप्यूटर्स को हम यूज़ कर रहे हैं। उसके बाद आपके नज़र आएंगे आपको आपके क्वांटम कंप्यूटर्स। यहाँ पर आपको देखो ब्रेन वर्किंग इन्वॉल्व होगी। यहाँ पर लोगों के न्यूरस सिस्टम के अंदर, नर्वस सिस्टम के अंदर आप इनको <coughs> यूज़ करोगे। काफ़ी टेक्नोलॉजिकली डेवलप्ड होते हैं, क्वांटम कंप्यूटर्स इनको कहा जाता है। उसके बाद होते हैं भाई आपके नैनो कंप्यूटर्स। वही है कि जैसे कि आपको आपका <clears throat> क्रेडिट कार्ड के साइज़ का हो, जैसे कि आपने स्वाइपिंग मशीन्स देखी होंगी, स्वाइपिंग मशीन्स के अंदर आप उन चीज़ों को यूज़ करते हो तो उन्हें कहा जाता है आपका nano computers on the basis of the usage. उसके बाद हम प्रत्यूष की बात कर लेते हैं। इंडिया का फास्टेस्ट और first multi petaflops super computer है, इसको नाम दिया गया है प्रत्यूष। और आपका Indian Institute of Tropical Meteorology के अंदर इसको अनवील करा गया, वहाँ पर इसका अनावरण किया गया। ये एक नाम आपको यहाँ पर याद रखना है। इससे रिलेटेड अगर आपको डेटा जानना है कि क्या-क्या करता है, कंप्यूटेशन पावर इसकी कितनी है, तो वो भी आप यहाँ पर देख पाओगे। इसके अलावा अब हम देख लेते हैं एप्लीकेशंस, यानी कि कंप्यूटरों का उपयोग करने के लिए आपको जो क्षेत्र नज़र आते हैं, जो एरिया नज़र आते हैं, वो कहाँ-कहाँ पर नज़र आता है। बैंकिंग के अंदर यूज़ होता है। अगर आपको अपनी इलेक्ट्रॉनिक मनी ट्रांसफ़र करना हो, आपको डिपॉजिट्स करने हो, आपके वाउचर, आपकी बैंक शीट प्रिपेयर करनी हो, तो बैंकिंग के अंदर आप इनको यूज़ करोगे। आप एजुकेशन क्षेत्र के अंदर आपको अपनी लर्निंग करनी हो, ऑनलाइन लर्निंग करनी हो, रिजल्ट को प्रोसेस करना हो, डेटा को प्रोसेस करना हो, नोट्स प्रिपेयर कर रहे हो, तो आप एजुकेशन के अंदर भी अपने इस कंप्यूटर का इस्तेमाल देखोगे। एंटरटेनमेंट के क्षेत्र में आपको पता है कि आप कंप्यूटर के इस्तेमाल से आप एनिमेशन कर सकते हो, ग्राफिक्स, ऑडियो, विजुअल डिज़ाइन यहाँ पर कर सकते हो, तो एंटरटेनमेंट के अंदर आप इसको कर पाते हैं। ऑफिसेज के अंदर आप अपनी रिपोर्ट बना सकते हो, आप अपनी रिपोर्ट को अपडेट कर सकते हो, आप अपनी स्टोर और डिलीट कर सकते हो अपडेट्स को, तो ये आप ऑफिस के अंदर भी कर पाते हैं। एडवर्टाइजमेंट के क्षेत्र के अंदर भी आप कर सकते हैं। अगर आपको फिल्म एडवर्टाइजमेंट करना हो, आपको एजुकेशन एडवर्टाइजमेंट करना हो, तो वहाँ पर भी आपको कंप्यूटर का इस्तेमाल नज़र आता है। बिजनेस के अंदर अगर आपसे बात करी जाए कि अकाउंटिंग करनी हो, आपको अपना डेटा अप टू डेट रखना हो, तो बिजनेस एरिया के अंदर भी आपको इनका प्रयोग करते हुए नजर आएगा। इसके बाद आपको नजर आएगा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, जहां पर हम बात कर रहे हैं फ्यूचरिस्टिक चीज़ों को कि प्रॉब्लम सॉल्विंग कैसे करनी है, प्लानिंग कैसे करनी है, लर्निंग कैसे करनी है, स्पीच को रिकॉग्नाइज कैसे करना है, तो सारी की सारी चीज़ें क्या होती हैं, वो आपकी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का पार्ट होती हैं। और अंत में हमें नजर आएगा रोबोटिक्स के क्षेत्र में, जो कि आपके विज्ञान की एक प्रौद्योगिकी की शाखा है, जो कि आपके डिज़ाइन, कंस्ट्रक्शन, ऑपरेशंस, इन सभी क्षेत्र के अंदर आपका सिस्टम को कंट्रोल करना, सेंसरी फीडबैक देना, इंफॉर्मेशन को प्रोसेस करना, ये करते हुए नजर आएंगे। तो यार ये था आपका फर्स्ट चैप्टर, जहां पर मैंने आपसे बात करी आपके introduction of computer की। I know ये आपका बोरिंग हो सकता है, क्योंकि इसके अंदर देखो यार मैं आपको बिठाकर अगर you know bore करने लगूं कि देखो ये तो ऐसे होता है, मतलब these are all the things. इसकी जितनी ज़्यादा डिटेलिंग में अगर आप जाना चाहते हो उतना ज़्यादा आपका मन करे तो आप बिल्कुल कर सकते हैं, बट हमें एज अ SSC एस्पायरेंट इनका एक बेसिक पता होना चाहिए और उस बेसिक को हम एक स्टोरी के फॉर्म में इस तरीके से ही समझ सकते हैं, क्योंकि सारे ही फैक्ट हैं। इसमें कोई लॉजिक्स अगर आपको जानने हैं तो देखो आपको फिर बहुत ज़्यादा डिटेल एडवांस कंप्यूटर साइंस के अंदर जाना पड़ेगा और उतना जाने की हमें ज़रूरत है नहीं, क्योंकि हमें उतना बड़ा उस्ताद बनने की कोई यहाँ पर ऐसी आवश्यकता है नहीं। तो I hope आपको फ़ायदा लगा होगा। एक घंटा पूरा मैंने आपको इस क्लास के अंदर दिया। अगर कोई भी आप में से स्टूडेंट प्लस पर Unacademy के प्लस कैटेगरी के अंदर, SSC के अंदर, SSC exams कैटेगरी के अंदर आकर मुझसे जुड़ना चाहता है तो वहाँ पर मेरी पीवाईक्यूज़ की फॉर्मेशन चल रही है, मैं वहाँ पर पीवाईक्यूज़ करा रहा हूँ। तो जैसे मैंने आपको आज ये चैप्टर कराया है तो उस पर मैंने थ्योरी भी वहाँ पर कराई है, उस थ्योरी को भी आप कवर कर सकते हैं। ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट आपका अवेलेबल है सत्रह से लेकर तेईस दिसंबर तक। इस डिस्काउंट को अवेल करने के लिए आप जो डिस्काउंट कोड यूज़ करेंगे वो करेंगे रॉब टेन। इसके अलावा मल्टीपल बैचेस आपको वहाँ पर मिल जाएंगे, सी एच एस एल का हो, एम टी एस का हो, सी जी एल मेंस का हो, सी जी एल प्री का हो, टेस्ट सीरीज़ की बात करें या फिर कम्पीट जैसे फीचर की बात करें, नोट्स की बात करें, आपके आस्क का डाउट फीचर की बात करें, ये सारी चीज़ें Unacademy पर आपकी अवेलेबल हैं। ट्वेंटी परसेंट तक का डिस्काउंट आप अवेल कर सकते हैं। अगर आप में से किसी को भी कोई भी डाउट आता है पर्सनली, अगर आपको मुझसे गाइडेंस चाहिए तो ये मेरा इंस्टाग्राम यूज़र नेम है R O B I N S I R G. इस यूज़र नेम पर इंस्टाग्राम पर जाकर आप मुझे मैसेज ड्रॉप कर सकते हैं। मेरे टेलीग्राम का नाम है ई डी यू ट्वेंटी फोर, उसे यूज़ करके वहाँ से आप मेरी ई बुक्स भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो आज की क्लास में मैं इतना ही रखता हूँ। बस आप याद रखिएगा कि इस ट्वेंटी परसेंट ऑफ को अवेल करने के लिए आपको जो कोड यूज़ करना है वो करना है R O B one zero. तो आज के लिए इतना ही, आपसे अगली क्लास के अंदर मिला जाएगा। अपना ख्याल रखिएगा। Have a good day, take care, bye bye, thank you.